तो आइए शुरुआत करते हैं कि adrak से कौन-कौन से बेनिफिट्स हमें मिल सकते हैं और बने रहिएगा इस वीडियो मेरे साथ आखिर तक। मैं आपको adrak के ऐसे 8 बेनिफिट शेयर करने वाला हूं जिनके बारे में शायद आपने ना सुना हो। जो सबसे पहला adrak का बेनिफिट हो दोस्तों, ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर होती हैं, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर होती हैं। जब भी कोई इन्फेक्शन होता है उस इन्फेक्शन को कम करने के लिए या उस इन्फेक्शन के अगेंस्ट लड़ने के लिए adrak के अंदर जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। आपने देखा होगा कोरोना के दौरान कि जब बहुत सारे काढ़े बनते थे तो उसमें adrak या सोंठ, सोंठ सूखा हुआ adrak होता है, उसका इस्तेमाल किया जाता था। इसका यही कारण है। ये बहुत सारे बैक्टीरिया जैसे ई कोलाई, शिगला से लड़ने और उनको ग्रोथ रोकने में मदद करता है और वायरसेस के अगेंस्ट भी लड़ता है। दूसरा, ये आपकी ओरल हाइजीन को मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। इसको आप माउथ फ्रेशनर के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा कच्चा adrak अगर आप मुंह में रख के चबा लेते हैं तो आपकी जो बैड स्मेल है, बैड माउथ है, वो बंद हो जाती है। उसका रीज़न ये होता है क्योंकि इसके अंदर जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो गम्स के अंदर उनको ग्रो नहीं करने देते बैक्टीरियाज को और गम्स की सूजन को कम करता है। इसके अंदर विटामिन सी भी होता है जो स्कर्वी जैसी बीमारी को भी रोकने में मदद करता है। तीसरा बड़ा बेनिफिट्स होता है कि ये डाइजेशन में आपकी मदद करता है। इसलिए adrak को अक्सर लोग, अ, इस्तेमाल करते हैं चाय में, आपके भोजन में, सलाद में, जिससे कि आपका डाइजेशन बना रहे। इसके अंदर कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं उनको एक्टिवेट करता है, जिससे भोजन बहुत जल्दी पच जाता है और आपको गैस, फ्लैटुलेंस या जो पेट दर्द जैसी समस्याएं होती हैं उनसे आपको राहत मिल जाती है। ये बहुत ही अच्छी डाइजेस्टिव बूटी है और यहाँ तक कि ये ख़ास तौर से जब आप प्रेगनेंसी के दौरान नोज़िया या वॉमिटिंग आता है औरतों को, तो उसमें भी adrak का रस देने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। और कीमोथेरेपी के पेशेंट्स को भी जिनको उल्टियाँ या नोज़िया आता है उसमें भी इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। Adrak के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं। अक्सर आर्थराइटिस के मरीज़ों को, जोड़ों के दर्द के मरीज़ों को, आयुर्वेदिक और यूनानी मरीज़ों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इससे काफ़ी हद तक दर्द में राहत मिल जाती है, घुटनों का दर्द ठीक हो जाता है क्योंकि इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी या सूजन को कम करने वाली प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। ये हीलिंग के प्रोसेस को भी फास्ट कर देता है, जिससे आपके वुंड्स या जो गैस्ट्रिक अल्सर्स हैं वो भी जल्दी से हील हो जाते हैं। और जो इसका पांचवा सबसे बड़ा बेनिफिट्स होता है, इस पे बहुत सारी साइंटिफिक स्टडीज़ हो चुकी हैं या बहुत सारे ऑन्को सर्जन भी इस बात को बाय करते हैं, मानते हैं कि adrak का लगातार इस्तेमाल करने से आप cancer की ग्रोथ को कम कर सकते हैं और cancer की ग्रोथ रुक जाती है, चाहे वो कोलोरेक्टल cancer हो, चाहे स्टमक cancer हो, चाहे ब्रेस्ट cancer हो, लंग cancer हो, लीवर cancer हो, यहाँ तक कि स्किन cancer हो, सभी तरह के cancer में adrak का इस्तेमाल करने से जो cancer की सेल्स हैं उनकी ग्रोथ रुक जाती है और आप cancer के फैलने को रोक सकते हैं और ये आपको रोकने में मदद करता है। जिन लोगों को कीमोथेरेपी चल रही है, अगर वो भी लगातार adrak का इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि कीमोथेरेपी की डोजेस कम हो जाएगी। इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है जो बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। और अगर आप स्वस्थ भी हैं और अगर आप लगातार adrak का इस्तेमाल करते हैं तब भी आप cancer को अपने आने अपने पास आने से रोक सकते हैं, बशर्ते आप बाकी चीज़ों का भी पालन करें। जो छठा इसका बेनिफिट है वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए है। adrak इस्तेमाल करने से, ख़ास तौर से कच्चा adrak इस्तेमाल करने से अगर रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं तो जो इंसुलिन की जो सेंसिटिविटी है उसको बढ़ा देता है। और डायबिटीज़ जिन लोगों को है, जिनको क्रॉनिक डायबिटीज़ है, जिनको इंसुलिन बाहर से लेना पड़ता है, अगर वो adrak का इस्तेमाल करते हैं तो वो हो सकता है आप अपनी डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करेंगे, क्योंकि इंसुलिन की सेंसिटिविटी बढ़ेगी और आपका ब्लड शुगर कंट्रोल हो जाएगा। जो सातवां सबसे बड़ा बेनिफिट होता है adrak को इस्तेमाल करने का, वो होता है उन माताओं और बहनों के लिए जिनको मेंसेस के दौरान, माहवारी के दौरान दर्द होता है। उस समय अगर आप adrak का पाँच से छः ग्राम पाउडर इस्तेमाल करते हैं, दिन में एक से दो बार तीन से चार दिन इस्तेमाल करते हैं, तो उससे इस दर्द में काफ़ी राहत मिलती है, उसमें रिलीफ मिलता है और आपको जो मूड है उसको भी ठीक करता है, जिस समय जो मूड स्विंग्स होते हैं उनको भी ये ठीक करता है, उसको रोकने में भी हेल्प करता है। और जो आठवां इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है वो होता है कि ये ख़ास तौर से कार्डियक पेशेंट्स के लिए cholesterol के लेवल को कम करता है, cholesterol डिपॉजिट्स को कम करता है और जो ख़राब वाला cholesterol होता है जिसको एलडीएल और वीएलडीएल कहते हैं उसके डिपॉजिट्स को कम करके नीचे करता है और मोटिवेट करता है, प्रमोट करता है एचडीएल cholesterol को, जो अच्छा cholesterol कहलाता है, उसको अपने के फैट से एब्जॉर्ब करके ब्लड के अंदर लेके जाता है। तो आप देखेंगे कि अगर आप adrak का लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपका cholesterol लेवल कम हो जाएगा और अगर आप इसको लहसुन के साथ इस्तेमाल करते हैं तो आर्टरीज़ के अंदर जो डिपॉजिट्स हो गए, जो cholesterol के जो प्लाक जम गए, उनको भी रिड्यूस करने में ये मदद करेगा। और इस तरीके से आप हार्ट अटैक और स्ट्रोक के खतरे को कम कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको ये आठ बेनिफिट्स बताया adrak के, इसको इस्तेमाल करने से आपको बहुत बड़ा बेनिफिट्स मिलने वाला है, ख़ास तौर से डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज़ के तौर पे cholesterol को कम करने में और जो एंटी कैंसर इसकी प्रॉपर्टीज़ है उसके लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। अगर चैनल पे पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो that आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहें। Thank you.